सभी मित्रों को नमस्कार जैसा कि आज राहू पर चर्चा हो रही है कुंडी में राहू के प्रफाव से शौरिय, साहस, मुटापा, पहलवानी, पापकर्म, दुख, चिंता, संकट का अध्यन किया जाता है वैसे यह गिर्ए निर्धनों के सायक रहनुमा प्रग्रह है जिसकी सायता पर यह आ जाता है, अमतिन समय तक उसकी सायता करता है सब उसके आगे नतमस्तक हो जाते है, यदि वैस शनी के साथ हो, तो साथ के मन के जैसा प्रवाव होता है मंगल के बिना राहू बिगड़ा हुआ हाती होगा, हर्थात यदि मंगल के साथ यह साती हो, तो राहू शान्त रहेगा सूरिय और शनी राहू स्ववभाव दोनों इकटे एक घर में बैठे अच्छे नहीं होते उल्टे दोनों के मिलने से मंगल बद्ध हो जाता है नीच राहू के समय दक्षिन वाला दर्वाजा या मकान आर्थिक कठीनाईयों उत्पन उपस्तित कर देता है नंबर चार चंदर स्ट्रेश्ट हो तो राहू कभी बुरा प्रभाव नहीं करता उसी प्रकार मंगल तीन बारा या राहू चार हो तो नीच प्रभाव नहीं देता वर्षफल में मंगल नंबर एक में आने पर राहू चुप रहेगा जिस गर में बैटा हो उस गर की चीजों की वर्दी में रुकावट पैदा करता है बारी से बारी चोट को भी फूग मार के बुला देने वाला होता है ब्रस्पती के घरों में दो पांच नो बारा या ब्रस्पती के साथ बैटा हो तो ब्रस्पती को दमा कर दे कोडी बना दे सूरिय के साथ ने केवल उस पर बलिक साथ वाले घर के हाल भी खस्ता कर देता है भाव नमबर एक में सूरिय को ग्रहन दस में शक्की होता है ग्यारा में पिता या गुरू को रुला दे तीन में रक्षक चार में ठीक पांच में गरपात तक करवा देता है शे में भी राउट ठीक रहता है केवल साथ में केवल लक्षमी का दुआ नकाल देता है अट में मोत का नगाड़ा बजा देता है और नौ में जातक को धर्मीन कर देता है उत्तम परभाव के समय जातक को चाहे कितनी भी चोट लग जाए फूक मार कर ही ठीक कर देने वाला होता है जब कुंडली में मंगल नेक और शनी दोनों इकटे हो तो राहू का प्रभाव उत्तम होगा यदि मंगल बद होगा तो जाता प्विश्य में घटने वाली घटनाओं को अनुमान पहले से ही लगा लेता है राहू मंदा या नीच के समय राहू का प्रभाव अपनी अवस्था यानि कि 42 वर्ष बीच जाने के बाद अपने आप ठीक हो जाता है सूरिय और शुक्र इकटे के समय राहू का प्रभाव नीच हो जाता है जब सूरिय और शनी दोनों इकटे हो तो नीच फल देता है और मंगल बद भी हो जाता है यदि पहले के घरों में केतू और बात के घरों में राऊ हो तो दोनों का प्रभाव नीच हो जाता है सूरिय के साथ होने पर केवल सूरिय वाले पर सूरिय वाले घर का प्रभाव नीच होगा अपितु साथ वाले घर का प्रभाव भी नीच हो जाएगा उपाय के तौर पर नीच राओ के समय चंद्र की सहता ली जा सकती है बीमारी के समय मसर की डाल दली हुई रुपया पैसा तीन दिन भंगी को देते रहे अपने भार के वजन बराबर जोर या कोई अनाज बहते पानी में भाए राजदर्बारी जगडे हो तो अपने भार के बराबर कच्छे कोईले बहते पानी में भाए जो रात को भीगो कर शिराने रखके और प्रात सुबा होते ही जानवरों को डाल दे